हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. दोस्तों, जैसा कि मैं आप लोगों को parshawali 2.2 का दो क्वेश्चन पढ़ा चुका हूं और मैं आज आप लोगों को पढ़ाने वाला हूं क्वेश्चन नंबर थ्री। तो दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थ्री आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है और वीडियो को पूरा देखें ताकि क्वेश्चन नंबर थ्री आसानी से समझ में आ सके और आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाए तो आप आसानी से लिख सकें। दोस्तों, क्या पूछ रहा है इस क्वेश्चन में, आपको क्या करना है। एक देखिए समीकरण मैंने लिख दिया है, ये आपके एनसीईआरटी बुक का तीसरा क्वेश्चन है, exercise 2.2 का। देखिए लिखा हुआ है, निम्न द्विघात बहुपदों के शून्यक ज्ञात कीजिए। आपका ये समीकरण दिया हुआ है, इस समीकरण का शून्यक ज्ञात करना है। शून्यक का अर्थ है इसका गुणनखंड करके हमें शून्यक ज्ञात करना है, ठीक है। और शून्यकों तथा गुणांकों के बीच सत्यता की जांच कीजिए। शून्यकों तथा गुणांकों के बीच सत्यता की जांच कीजिए। आपको सत्यता की जांच करनी है। उसके लिए मैंने आप लोगों को दो फार्मूला बताया था, शून्यकों का योग तथा शून्यकों का गुणन गुणनफल। आइए हम फार्मूला लिख लेंगे, लेकिन पहले आइए हम देखते हैं इस क्वेश्चन को। दोस्तों, आप लोगों को इस जो ये क्वेश्चन दिया हुआ है इसका पहले हमें ज्ञात करना है गुणनखंड। जैसे आपका six x square minus three minus seven x, ठीक है, तो ये तो आपका है। इस गुणनखंड का आप लोगों को ज्ञात करना है, गुणनखंड करना है। अब दोस्तों देखिए, ये आपका जो गुणनखंड है वो व्यवस्थित नहीं है, क्योंकि दोस्तों जो आपका गुणनखंड होता है वो x square plus b x plus c के रूप में होता है, ठीक है। तो ये आपको व्यवस्थित करना है, सेवन एक्स को इधर लाना है और इसे उस साइड में ले जाना है। तो आइए हम यहाँ लिख देते हैं कि जो समीकरण है आपका, जो समीकरण है, समीकरण को सही रूप में लिखने पर, सही रूप में करने पर, देखिए दोस्तों जो आपका समीकरण है वो आपका सही रूप में नहीं है। आपको इस समीकरण को सही रूप में लिखना है। अब सही रूप में आपको कैसे लिखना है कि जो आपका ये दिया हुआ है समीकरण, इसे आप लोगों को लिखना है सिक्स एक्स स्क्वायर और ये जो आपका सेवन एक्स है इधर ले आना है, सेवन एक्स और माइनस थ्री को इधर लेकर जाना है। अचर पद को आपको लास्ट में लिखना है, ठीक है, अचर पद है। अब इसका हम ज्ञात कर लेते हैं गुणनखंड। गुणनखंड ज्ञात करना, देखिए आपको ऐसा जोड़ा बनाना है कि हमें घटाने या जोड़ने पर सेवन प्राप्त हो तथा गुणा करने पर कितना प्राप्त हो दोस्तों, छः का हम थ्री से गुणा करेंगे सिक्स थ्री तो आएगा एटीन। अगर आपको गुणनखंड ये एक्स स्क्वायर का कोई भी आपका दिया हो आगे, क्या दिया हो दोस्तों आपका सिक्स एक्स स्क्वायर, तो आप सिक्स सिक्स को थ्री से गुणा करेंगे तो आपका एटीन हो जाएगा। अब आपको एटीन अपने मन में रखना है और एटीन का जोड़ा बनाना है। तो देखिए दोस्तों जब हम घटाएं अगर सेवन, देखिए नाइन में से अगर हम टू घटाएं, कितना, अगर हम नाइन में से टू घटा लें, देखिए नाइन में से मैंने टू घटा लिया तो टू जब मैं घटाऊंगा तो दोस्तों देखिए नाइन टू जा एटीन और नाइन में से मैंने टू घटा लिया तो सेवन बचा, तो इसका अर्थ ये आपका सही है, ठीक है, बिल्कुल राइट है। आइए हम आगे देखते हैं। अब दोस्तों हमें क्या करना है कि यहाँ देखिए जब हम नाइन नाइन का एक्स से गुणा होगा तो नाइन एक्स, वो भी माइनस में, और दोस्तों यहाँ जब हम ब्रैकेट खोलेंगे तो माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, ये तो आप लोगों को पता भी होगा, और ये हो जाएगा टू एक्स और माइनस थ्री ऐसे ही लिखा रहने देते हैं। अब दोस्तों हमें इसमें कॉमन क्या लेना है, कॉमन आप में इसमें क्या है, अगर हम सिक्स कॉमन ले लें तो सिक्स नहीं है इसमें, हम थ्री एक्स कॉमन लेंगे, थ्री एक्स तो थ्री टू जा सिक्स एंड माइनस आपका यहाँ आएगा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन प्लस, अब हम यहाँ कॉमन ले लेते हैं वन, क्योंकि दोस्तों जो ब्रैकेट के अंदर का संख्या होती है वो दोनों बराबर होनी चाहिए ताकि मैं कॉमन ले सकूं। तो ये हो गया बराबर, ये और ये संख्या देखिए बराबर होनी चाहिए, तब आपका गुणनखंड सही रहेगा। अब हम इसे एक ब्रैकेट में कर लेते हैं, टू एक्स माइनस थ्री, मैंने two x minus three common ले लिया तो थ्री एक्स प्लस वन बचा, sorry friends three x plus one, ठीक है। इतना तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब हम इसका शून्य कैसे ज्ञात करें, इसके बराबर आपको जीरो लिख लेना है। जैसे आपका दोस्तों ये टू एक्स है, टू एक्स जो है टू एक्स माइनस थ्री के बराबर आपको जीरो रख देना है, और ये जो आपका थ्री एक्स प्लस वन के बराबर आप लोगों को जीरो रख देना है, ठीक है, शून्य रख देना है। तो जब आप शून्य रखेंगे तो आपको क्या प्राप्त होगा कि हम इसे थ्री को इधर पक्षांतर कर लेते हैं और टू एक्स हो जाएगा बराबर थ्री हो जाएगा दोस्तों, और ये आपका रहेगा जो थ्री एक्स बराबर माइनस वन हो जाएगा। माइनस वन क्यों होगा, क्योंकि ये इधर प्लस में है और इधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ आप लोगों को दोस्तों देखिए आपका कितना हो गया थ्री तो दोस्तों अब हम पक्षांतर कर लेते हैं, x को इधर रखते हैं और थ्री अपान टू कर देंगे। ये थ्री अपान टू इसलिए हो गया क्योंकि इधर ये गुणा में है, इधर जाएगा भाग में हो जाएगा, ठीक है। और ये आपका x बराबर माइनस वन और इधर गुणा में है, इधर भाग में हो जाएगा। तो ये हो गए आपके दो शून्यक। आप लिख सकते हैं जो आपने व्यवस्थित किया समीकरण six x square minus seven x minus three का शून्यक जो है, शून्यक हैं, शून्यक जो है दोस्तों वो कितने हैं, थ्री अपान टू। तो आइए हम लिख देते हैं, ये शून्यक है three upon two and minus three upon, sorry दोस्तों वन अपान माइनस थ्री है। अब दोस्तों इतना तो आपने शून्य ज्ञात कर लिया, आपको शून्य ज्ञात करने थे क्वेश्चन में। आइए देखते हैं क्वेश्चन तो ज्ञात, निम्न द्विघात बहुपदों के शून्यक ज्ञात कीजिए। मैंने शून्य ज्ञात कर दिया और शून्यकों तथा गुणांकों के बीच सत्यता की जांच कीजिए। आइए हम सत्यता की जांच करते हैं। आइए हम नीचे लिख देते हैं सत्यता की जांच करने पर। यहाँ आइए हम स्पष्ट रूप से लिख देते हैं सत्यता की जांच। यहाँ हमें करना है सत्यता की जांच। है तो सत्यता की जांच आइए हम करते हैं। हार्ड नहीं है दोस्तों, मैंने कई सवालों को समझा दिया है। अगर नहीं समझ में आता हो तो यार वीडियो को दो बार देखें, लेकिन समझ लें क्वेश्चन को। अब हम यहाँ सत्यता की जांच कर लेते हैं। सत्यता की जांच का मैंने एक फार्मूला बताया था, एक फार्मूला आप लोगों को याद होगा, जो शून्यकों का क्या था, योगफल। यार ये फार्मूला जरूर याद कर लें, ये हर क्वेश्चन में आपके लगेगा exercise 2.2 में। शून्यकों का योगफल, योगफल बराबर जो आपका शून्यकों का योगफल होता है वो दोस्तों किसके बराबर होता है, मैंने कई बार बताया है, आप लोगों को याद भी होगा। आइए हम बता देते हैं, आप लोग याद जरूर कर लें। जो आपका माइनस एक्स का गुणांक, जो आपका एक्स का गुणांक होता है, और एक्स का गुणांक आप लोग समझे भी होंगे समीकरण में जो एक्स पद होता है, और एक्स स्क्वायर का गुणांक, ये एक्स का गुणांक ऊपर और माइनस एक्स का गुणांक और नीचे एक्स स्क्वायर का गुणांक। अब यहाँ हम लोग करते हैं, चलिए यहाँ रखते हैं शून्यकों का योग, फिर हम गुणनफल बाद में देखेंगे। शून्यकों का योग, आइए हम शून्यक हमारे ये दो हैं, इनका हम योग करेंगे तो आपका थ्री अपान टू और प्लस ये आपका माइनस वन अपान थ्री है बराबर, इसे आप लोगों को ऐसे उतार देना है, लिख देना है ऐसे। आइए हम लिख देते हैं माइनस एक्स का गुणांक अपान एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक है, ऐसे आप लोगों को करना है। अब दोस्तों हमें क्या करना है कि हम क्रॉस कर लेते हैं मल्टीप्लिकेशन। यहाँ आप लिख सकते हैं three upon two minus one upon three, ठीक है, माइनस वन अपान थ्री कर सकते हैं। आइए अब हम यहाँ लिख देते हैं, यही आप लिख देना, लिख लेना, हम भी अभी लिखेंगे। चलिए पहले हम कर लेते हैं, थ्री थ्री जा नाइन, टू वन जा टू, और यहाँ हो जाएगा दोस्तों थ्री एंड टू यानी कि सिक्स, और ये बराबर हो जाएगा माइनस एक्स का गुणांक माइनस एक्स का गुणांक अपान एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक। अब दोस्तों देखिए यहाँ से मैंने नाइन में से टू घटाया सेवन अपान सिक्स, और इसे आप लोगों को लिख देना है ठीक इसी के बराबर। देखिए बहुत ही इजी है, इस मैं माइनस को इधर पक्षांतर कर लेता हूँ। एक बात ध्यान रखना है कि अगर हम केवल चिन्ह को पक्षांतर करते हैं तो माइनस माइनस में ही जाएगा। अगर हम चिन्ह के साथ कोई संख्या है एक दो तीन चार को हम दूसरे पक्ष में पक्षांतर करते हैं तो उसका चिन्ह बदल जाता है। जैसे यहाँ माइनस टू होता है, इधर पक्षांतर करते तो प्लस टू हो जाता। अब यहाँ केवल मैं चिन्ह को पक्षांतर करता हूँ, तो केवल चिन्ह को पक्षांतर करूँगा तो इधर माइनस हो जाएगा और ये हट जाएगा। आप लिख सकते हैं एक्स का गुणांक अपान एक्स स्क्वायर का गुणांक। आइए हम क्वेश्चन देखते हैं कि क्वेश्चन में हमारा सही है। क्वेश्चन मेरा क्या था, यहाँ आप लोग यहीं से समझ सकते हैं, ये six x square minus seven x minus three. आइए हम बगल में लिख देते हैं दोस्तों, आप लोगों को दिक्कत ना हो। देखिए बगल में आप लोग समझ लीजिए, लिखा हुआ है six x square minus seven x minus three. अब दोस्तों हम देखते हैं क्या इनके, देखिए x का गुणांक, x का जो गुणांक है वो माइनस सेवन है, क्या क्वेश्चन में है x का गुणांक माइनस सेवन, ठीक है सही है, x का गुणांक माइनस सेवन है। अब यहाँ देखिए x स्क्वायर का गुणांक सिक्स है, एक्स स्क्वायर का गुणांक सिक्स है, इसका अर्थ है कि आपका शून्यकों का योग आप लोगों को ऐसे लगाना है। आइए हम शून्यकों का जो गुणनफल होता है उसे ज्ञात कर लेते हैं, फिर ये क्वेश्चन समाप्त हो जाएगा। तो दोस्तों हम लोग शून्यकों का योगफल ज्ञात कर लिए हैं, आइए हम शून्यकों का गुणनफल ज्ञात करते हैं। दोस्तों ये दूसरे पेज में मैं बता रहा हूँ, इसलिए मैंने क्वेश्चन लिख लिया है और शून्यक भी लिख लिया है। तो जो शून्यक का गुणनफल होता है दोस्तों क्या होता है, आइए हम देखते हैं।
दोस्तों जो शून्यक, शून्यक का गुणनफल बराबर बराबर शून्यक का जो गुणनफल होता है वो बराबर होता है अचर राशि या अचर पद, अचर पद अपान एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक। ठीक है, आप लोग समझ भी रहे होंगे मेरी आशा है। तो दोस्तों अब हम जो इसका हम गुणा करते हैं, किसका, जो शून्यक है, शून्यक हमारे देख, देख लीजिए आप ऊपर लिख दिया है minus three upon two into sorry friend minus one है, माइनस वन अपान थ्री। अब हम जब इसका गुणा करेंगे तो ये आपका आएगा माइनस थ्री अपान सिक्स बराबर हो जाएगा अचर पद अपान एक्स स्क्वायर का गुणांक। ये देखिए दोस्तों ये आपका सूत्र है और ये आप सूत्र याद कर लीजिए। ठीक है, तो अचर पद ये देखिए आपका यहाँ क्वेश्चन में मिला दीजिए, अचर पद आपका कितना है, अचर पद ये देखिए माइनस थ्री है और अचर पद यहाँ भी माइनस थ्री ही है, देख सकते हैं। और एक्स स्क्वायर का गुणांक जो है दोस्तों सिक्स है और यहाँ देखिए एक्स स्क्वायर का गुणांक सिक्स ही है। तो इसका अर्थ है कि आप ऐसे ही जो क्वेश्चन है उनका शून्य ज्ञात कर सकते हैं और शून्य की सत्यता की जांच भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को एक क्वेश्चन देना चाहता हूं और वो क्वेश्चन कौन सा है कि शून्यक के योग का सूत्र बताइए। कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं आप लोग, शून्य के योग का सूत्र बताइए। आप जब भी बताएंगे मैं आपकी कमेंट को एक्सेप्ट करूंगा और लाइक करूंगा। तो दोस्तों मेरी आशा है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी और आप लोगों को समझ में भी आ गया होगा। तो ऐसे आप ज्ञात सक-, ज्ञात कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। अब मैं मिलूंगा एक नए टॉपिक के साथ एक नए वीडियो में। मैंने कई सारे क्वेश्चन को पढ़ा दिया है। तो दोस्तों ऐसे क्वेश्चन पाने के लिए shravan lecturer चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।